Hello and welcome दोस्तों, मैं अनुज कुमार और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Technical Anuj में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिले सबसे पहले। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में automatic app install problem है, यानी कि आपके फ़ोन में automatic app install हो जा रहा है तो उसमें वायरस है, तो उसको कैसे सही कर सकते हैं कि अगली बार हमारा automatic app install ना हो। अगर आप अनइंस्टॉल भी कर देते हैं उसके बाद फिर से इंस्टॉल हो जाता है, तो ऑटोमेटिक वो इंस्टॉल होता रहता है, तो उसको कैसे हम रिमूव कर सकते हैं, यानी कि वो अगर हम यहाँ से हटा देंगे तो हम दोबारा फिर से इंस्टॉल ना हो। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो सबसे पहले यहाँ बता दूं कि एडिटर प्लस नाम से एक ऐप होता है जो अपने आप इंस्टॉल हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं उस ऐप का आइकन दिखा दूँ। तो सेटिंग में जाएंगे, उस ऐप को कैसे ढूंढेंगे, तो यहाँ पे मैनेज ऐप में चले जाएंगे। यहाँ पे इंस्टॉल ऐप करके आप चेक कर लीजिए कि आपने कौन सा ऐप इंस्टॉल नहीं किया है। तो यहाँ पे ये देख लीजिए एडिटर प्लस, ये ऐप ऑटोमेटिक इंस्टॉल है, इसका कोई भी काम भी नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए मैंने इसको डिसेबल करके रखा हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए मैंने इनेबल किया तो अनइंस्टॉल कर होने का आ रहा है, यानी कि ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता है। यहाँ पे हम अनइंस्टॉल कर देंगे इसको और उसके बाद फिर से यहाँ पे हम सर्च करके देख लेते हैं, ये हट गया है, लेकिन फिर से इंस्टॉल हो जाएंगे। तो उसके लिए कैसे क्या करें हम, तो उसके लिए अगर आप कोई ऐसा ऐप डाउनलोड कर रहे होंगे कुछ समय पहले रिसेंट में, जिसकी वजह से ऐप ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जा रहा है। ज़्यादातर ये वीडियो बडी के नाम से हो सकता है, लेकिन आज की वीडियो में आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, यानी कि इसमें जो ब्राउज़र होते हैं ब्राउज़र से भी हो सकते हैं। जैसे हम कोई भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं, मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करता हूँ ज़्यादातर, इसी की वजह से होता है। यहाँ पे ऑटोमेटिक मैं जब नेट चालू करता हूँ तो हॉट पोर्ट ऐसे करके कुछ लिख के आता है, तो आपके फ़ोन में भी आया होगा ऐसा ही होस्ट हाश टॉपिक डॉट कॉम ये लिख के आता है, इससे ऑटोमेटिक ऐप इंस्टॉल हो जाता है। तो उसको कैसे हटाएंगे, यहाँ पे हिस्ट्री पे आएंगे, हिस्ट्री पे जितनी भी हिस्ट्री होंगे हम सारी की सारी डिलीट कर देंगे, जिससे कि वो दोबारा इंस्टॉल नहीं होगा। हाँ दोस्तों, ये बैकग्राउंड में चलता रहता है, इसी की वजह से दोबारा इंस्टॉल हो जाता है। तो इसको पूरी हिस्ट्री हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। अगर हो सके तो जिसकी वजह से ये हो रहा है उसको ऑटोमेटिक या जो हिस्ट्री, जैसा मैंने बताया कि ऑटोमेटिक सर्च होने लगता है, हाश टॉपिक कोई भी वेबसाइट ऑटोमेटिक सर्च होने लगती है, या ऑटोमेटिक कोई ऐप अगर आप दूसरा ऐप चला रहे हैं तो ऑटोमेटिक दूसरे ऐप में आ जा रहे हैं आप क्रोम ब्राउज़र में कोई ब्राउज़र सर्च करने के लिए, तो उसमें जो सर्च होता है उसी की वजह से ऑटोमेटिक ऐप इंस्टॉल हो जाता है। तो यहाँ से मैं पूरी हिस्ट्री निकाल देता हूँ, जिसकी वजह से दोबारा सर्च होके दोबारा इंस्टॉल ना हो। इसकी वजह से आपका बैंक अकाउंट भी खाली हो सकता है, क्योंकि इसमें वायरस होता है, ये मालवेयर सॉफ्टवेयर होता है इसमें।
दोस्तों आप यहाँ से एक एक करके सारी की सारी हिस्ट्री आप डिलीट कर दीजिए। तो अगर आपके फ़ोन में ऐसे प्रॉब्लम हट गई हो तो हमें कमेंट करें, अगर नहीं हटी तो आप हमें कमेंट करें, मैं उसका सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगा कि किस लिए आपके फ़ोन में ऐप इंस्टॉल हो रहा है। तो अगर आपके फ़ोन में हट जाता है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं हटता है तो हमें कमेंट में बताइए, मैं उसको हटाने का तरीका ज़रूर से ज़रूर बताऊँगा। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो हिस्ट्री निकाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे रिसेंटली में आप देखिएगा एक चीज़ कि आपने रिसेंट में ऐप कौन सा इंस्टॉल किया है, यानी कि जल्दी आपने फ़ोन में जो ऐप इंस्टॉल किया है जल्दी ही उसके बाद से ये प्रॉब्लम आ रही है तो उस ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए आप। और उसके बाद अगर ऐसा प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करते हैं तो उसमें नहीं होगा। अगर आप क्रोम ब्राउज़र से किसी ऐप को इंस्टॉल करे हो तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, तो इसकी प्रॉब्लम सौ परसेंट आपको आपके फ़ोन से हट जाएगी, क्योंकि प्ले स्टोर में जो होता है प्रोटेक्शन होती है, उसकी वजह से ऐप इंस्टॉल होता है उसके बाद। और क्रोम ब्राउज़र से किसी ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो उसमें मालवेयर सॉफ्टवेयर मोड ऐप होते हैं जो वो आप अनइंस्टॉल कर दीजिए। क्रोम ब्राउज़र से अगर किसी ने किसी भी ब्राउज़र से आपने इंस्टॉल किया है तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, क्योंकि उसमें मालवेयर सॉफ्टवेयर वायरस होते हैं जिसकी वजह से वजह से आपके फ़ोन में वायरस आ जाते हैं, automatic app install होने लगता है। तो आपके फ़ोन में अगर ब्राउज़र भी कभी-कभी ओपन होने लगता है ऑटोमेटिक, तो उसमें भी आपके फ़ोन में जो ऐप होता है वो इंस्टॉल हो जाता है। तो यहाँ पे आपको पूरी तरीके से मैंने बता दिए कि आपने जो रिसेंट में ऐप इंस्टॉल किया है उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। तो फिर भी अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम आती है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, मैं उसको सोल्यूशन बता दूंगा। तो कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।